नमस्कार मित्रों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Engineerz Guide में। तो आज के वीडियो सेशन में हम बात करने वाले हैं UP metro rail corporation limited ने जो 400 वैकेंसीज अपने निकाला है, Assistant Manager, Junior Engineer और मेंटेनर का पोस्ट, उसी का प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी और इन शॉर्ट job notification के बारे में मैं यहाँ पे बात करने वाला हूं आपके साथ। तो यहाँ पे मैं नोटिफिकेशन को स्टार्ट करने से पहले आपको बोल दूं कि B, B.Tech, diploma, ITI सभी एलिजिबल है। फ्रेशर जॉब होने वाला है यहाँ पे, ऑल इंडिया एलिजिबल है। लेकिन एक चीज बता दूं कि कैटेगरी अगर आप कोई दूसरे स्टेट के हैं तो आप अनरिजर्व में आएंगे ये वाले पोस्ट का। सिर्फ domicile state of Uttar Pradesh यहाँ पे रिजर्व कैटेगरी का जो है लाभ ले सकते हैं। और जो है मैं वीडियो सेशन में यहाँ पे पूरा आप लोगों के साथ सिलेबस क्या होने वाला है एग्जाम का उसके ऊपर बात करने वाला हूं। साथ ही आपका जो है यहाँ पे कट ऑफ क्या था प्रीवियस ईयर वो आप कैसे देखोगे यहाँ पे वेबसाइट पे जो ऑफिशियली दिया हुआ है। साथ ही आपका सिलेबस क्या है डिफरेंट ट्रेड डिफरेंट पोस्ट के लिए वो भी मैं यहाँ पे बात करने वाला हूं। तो चलिए फिर मैं वीडियो सेशन को स्टार्ट करता हूं। तो सबसे पहले मैं इन शॉर्ट यहाँ पे बहुत ही ब्रीफली ये job notification को डिस्कस करता हूं। अगर आपको इसका डिटेल ऑलरेडी पता है तो आप जो है नेक्स्ट पार्ट पे स्किप कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये नोटिफिकेशन जो है थर्टीन्थ ऑफ मार्च को स्टार्ट हो गया है। Online registration, online registration close हो जाएगा आपका यहाँ पे नाइनटीन्थ ऑफ अप्रैल को, और एग्जाम का जो डेट है वो इलेवेंथ, ट्वेल्थ और फोर्टीन्थ मई में होने वाला है। अगर मैं कैटेगरी वाइज यहाँ पे पोस्ट की बात करूं तो Assistant Manager इलेक्ट्रिकल जिसका कि बेसिक पे 50,000 से 1,60,000 होगा। नंबर ऑफ वैकेंसीज टोटल 11 है। Essential educational Qualification आप यहाँ पे देख सकते हो। और यहाँ पे जो है बेसिकली रिटन टेस्ट और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, कोई इंटरव्यू नहीं है। Assistant Manager S and T जहां पे कि BE B.Tech electronic, electronic and communication eligible है। Assistant Manager operation जिसमें कि BE B.Tech electrical, electronic, electronic and communication तीनों ब्रांचेस एलिजिबल है। साथ ही यहाँ पे और एक ब्रांच है Assistant Manager IT जिसमें कि एमसीए चाहिए आपके पास कंप्यूटर साइंस में, या BE B.Tech in computer science यहाँ पे एलिजिबल है। तो इन चारों पोस्ट में आप देख सकते हो रिटन टेस्ट और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा आपका सिलेक्शन के लिए। साथ ही मेडिकल तो होना ही है। Non-Executive Post की अगर बात करूं तो Junior Engineer इलेक्ट्रिकल जिसका कि बेसिक पे है आपका 33,000 से लेके 67,300, नंबर ऑफ वैकेंसी यहाँ पे 88 है। 3 ईयर diploma इलेक्ट्रिकल में चाहिए आपको या इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग में चाहिए यहाँ पे, तो यहाँ पे भी रिटन टेस्ट और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। एक चीज बता दूं यहाँ पे कि यहाँ पे भी बीई B.Tech अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन अप्लाई करने के लिए आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए, तभी आप यहाँ पे एलिजिबल है अप्लाई करने के लिए। अगर आप बिना डिप्लोमा के अप्लाई करेंगे तो यहाँ पे आप एलिजिबल नहीं होंगे।
साथ ही यहाँ पे Junior Engineer S and T में three years diploma in electronic और इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन, तो यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 44 है। नेक्स्ट यहाँ पे station controller cum train operator, तो यहाँ पे आपका थ्री ईयर डिप्लोमा चाहिए electrical, electronic, electronic and telecommunication में विद 60% मार्क। यहाँ पे जो है written test, document verification, medical, साथ ही एक आपका साइको एप्टीट्यूड टेस्ट भी होने वाला है। नेक्स्ट आ जाता है मेंटेनर इलेक्ट्रिकल और एस एंड टी में, जिसका कि बेसिक पे है 19,500 से लेके 39,900। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी इलेक्ट्रिकल में 78 है, एस एंड टी में 26 है। तो यहाँ पे आईटीआई चाहिए, लेकिन एक बात बता दूं, यहाँ पे डिप्लोमा और बीई B.Tech भी अप्लाई कर सकते हैं। मेन यहाँ पे है कि आपके पास आईटीआई का जो है डिग्री यहाँ पे होना चाहिए, तभी अगर आपके पास डिप्लोमा है तो आप अप्लाई कीजिए। अगर आपके पास आईटीआई प्लस डिग्री या डिप्लोमा है तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। Qualification यहाँ पे मैंने बात कर लिया है आपके साथ, फर्स्ट डिवीजन होना चाहिए, रिजर्व कैटेगरी के लिए 50%। सिलेक्शन प्रोसेस की अगर मैं बात करूं तो ये मैं इन डिटेल में बहुत ही ज्यादा बात करने वाला हूं आप लोगों के साथ थोड़ी देर में। रिटन टेस्ट यहाँ पे आप देख सकते हो चार टॉपिक पे होने वाला है, English language, general awareness, logical ability, quantitative aptitude और नॉलेज ऑफ डिसिप्लिन आपका जो है होने वाला है यहाँ पे। एग्जामिनेशन सेंटर सारे यूपी के हैं। नेक्स्ट age relaxation यहाँ पे सिर्फ डोमिसाइल कैंडिडेट्स ऑफ यूपी को मिलेगा जो कि लिखा हुआ है। पेमेंट ऑफ फीस अगर देखोगे तो यहाँ पे 1180 अनरिजर्व कैटेगरी के लिए और जितने भी रिजर्व कैटेगरी उनके लिए 826। हाउ टू अप्लाई तो आप ये खुद लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाके आप देख सकते हो। बाकी यहाँ पे इतना कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है जो कि डिस्कस करने लायक। तो अब जो है मैं आप लोगों के साथ प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी की बात कर लेता हूं। तो यहाँ पे जो है आपका रिटन टेस्ट, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और साइको एप्टीट्यूड टेस्ट होने वाला है स्टेशन कंट्रोलर और ट्रेन ऑपरेटर के लिए। बाकी सारे डिपार्टमेंट के लिए यहाँ पे सिर्फ रिटन टेस्ट और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। तो अगर मैं बात करूं यहाँ पे कि आपका जो है कैसे क्वेश्चन रहने वाले हैं, तो टोटल 140 क्वेश्चन 140 मार्क का होगा, जिसमें कि 1 करेक्ट होगा और माइनस वन बाई थ्री अगर आप गलत आंसर करते हैं तो नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे होने वाला है। अगर मैं exam pattern की बात करूं तो टोटल 2 आवर्स में आपको 120 क्वेश्चन देना है, so less than a minute for a question. तो यहाँ पे आपका जो है इंग्लिश में होगा, जनरल अवेयरनेस, क्वांटिटेटिव और रीजनिंग, टेक्निकल आपका जो भी डोमेन है उसका। सो इन टोटल 140 क्वेश्चन होगा 140 मार्क के लिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं।
अब अगर मैं आप लोगों से कॉमन टॉपिक, सिलेबस और इंपॉर्टेंट टॉपिक की बात करूं तो इंग्लिश में आप देख सकते हो एंटोनिम, होमोनिम, सिनोनिम, ये सब है। तो सबसे ज्यादा जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो है ये antonym, synonym, active passive, indirect direct speech, plus passage completion, error correction, इन सबसे बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है। नेक्स्ट मैं क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड की बात करूंगा तो यहाँ पे सबसे पहले आप परसेंटेज को बहुत अच्छे से देखिएगा, फिर आपका time work, time distance, mixture and alligation से हमेशा क्वेश्चन रहता है, एचसीएफ, एलसीएम, प्रॉफिट लॉस, इनको सबसे पहले देखिए, कोशिश करिएगा कि ये सब आप करें सबसे पहले, ठीक है। नेक्स्ट आ जाता है रीजनिंग। तो रीजनिंग में यहाँ पे आप देखेंगे कि स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन सबसे ज्यादा, logical Venn diagram, classification, missing number, series completion, और एक होता है आपका सिलोजिज्म, उससे भी काफी सारे क्वेश्चन आते हैं। तो ये आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक हो गए। अब जनरल अवेयरनेस की बात आ जाती है कि जो भी इंजीनियर होता है, डिप्लोमा स्टूडेंट या आपका आईटीआई, उनका जनरल अवेयरनेस क्या होता है। अगर आप न्यूज़पेपर या आप न्यूज को फॉलो नहीं करते हो तो काफी ज्यादा दिक्कत होता है। तो यहां पे मैं आपको बोलूंगा कि last six month, last six month का आप कोई भी इन शॉर्ट न्यूज देख लीजिए या कोई पब्लिकेशन का किताब ले लीजिए, जैसे कि अरिहंत का है या लूसेंट का, उसको आप पढ़ लीजिए एक बार, जस्ट एक ब्रीफ रीडिंग दे लीजिए, एवरी डे ट्वेंटी पेजेस पढ़िए, that will be enough for you, है ना। आप बीस पेज डेली पढ़िए इसका, तो आपके ये सारे जितने भी टॉपिक है आप देख सकते हो, ये सारे कवर हो जाएंगे। अब इंग्लिश के लिए क्या किया जाए, तो जो लोग इंग्लिश मीडियम से पढ़े हैं उन लोगों के लिए तो इंग्लिश में बता दूं यहाँ पे काफी सिंपल होने वाला है। आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पे ही अगर सिर्फ रिलाई कर जाएंगे तो आपके लिए ये एनफ रहेगा ये वाले एग्जाम को क्लियर करने के लिए। लेकिन अगर आप हिंदी मीडियम से है तो यहां पे मैं आपको बोलूंगा कि आपको थोड़ा सा प्रैक्टिस करना पड़ेगा। तो आर एस अग्रवाल का जो इंग्लिश का बुक है ये आप परचेस करके या ऑनलाइन आप इसको डाउनलोड करके आप इससे इंग्लिश पढ़ सकते हैं। इसमें जितने भी क्वेश्चन है, एंटोनिम, सिनोनिम, होमोनिम, इनके सारे लिस्ट, या फिर आप क्या है कोई भी कोचिंग इंस्टीट्यूट का मटेरियल उठाइए फ्री में जो भी अवेलेबल है इंटरनेट में, वहां से भी आप ये सारे चीजों को कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है। बात आ जाती है आप क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड और रीजनिंग की, ठीक है। तो इंजीनियर होते हैं जो इंजीनियर, डिप्लोमा, आईटीआई, आप लोग मैथ्स में हमेशा ही स्ट्रांग रहते हैं। तो यहां पे मैं आपको बोलूंगा कि प्रैक्टिस एज मच क्वेश्चन, आप प्रैक्टिस कीजिए, ज्यादा कंसेप्ट पे मत जाइए, ज्यादा शॉर्टकट भी मत देखिए। ये एग्जाम के लिए आप जितना हो सके प्रैक्टिस कीजिए, चाहे दूसरे एई जेई एग्जाम के आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उठा लीजिए, कोई भी स्टेट एई या जेई का, ठीक है, आरआरबी का भी आप ले सकते हो, तो वो भी आप यहाँ सॉल्व कर लीजिए, काफी रहेगा आपके लिए। साथ ही रीजनिंग के लिए भी मैं आपसे बोलूंगा कि आप जितना हो सके प्रैक्टिस कीजिए यहाँ पे।
एक हैबिट बना लीजिए कि डेली आपको क्वांट के 30 क्वेश्चन लगाने हैं और रीजनिंग के 30 क्वेश्चन, सो इन टोटल 60। तो यहाँ पे अगर एक क्वेश्चन आपको लगाने के लिए, क्योंकि अभी आप प्रैक्टिस कर रहे हो, मैं मान लूं कि 2 मिनट लगता है आपको, ठीक है, तो एक घंटा आप डेली क्वांट को दीजिए, एक घंटा आप डेली रीजनिंग को दीजिए, ठीक है, थर्टी थर्टी क्वेश्चंस के लिए। और इंग्लिश में मैं आपको बोलूंगा कि एवरी डे आप 1 आवर स्पेंड कीजिए, तो इन टोटल 3 आवर्स हो गए। और यहाँ पे 20 पेज पढ़ने के लिए आपको हाफ एन आवर लगेगा, ठीक है। तो 2.5 घंटे में आपका नॉन टेक्निकल पूरा कवर हो रहा है, ठीक है, 2.5 आवर्स टू 3 आवर्स। अगर मैं मान लूं आप बीच में 10-15 मिनट का ब्रेक ले रहे हैं, तो 3 आवर में आप ये पूरा कंप्लीट कर सकते हैं। जैसे मैंने आपको बोला कि आप सिर्फ क्वेश्चन और प्रैक्टिस कीजिए, कोई भी एई जेई का किताब उठा के, ठीक है। अब बात आ जाती है टेक्निकल आपका। तो टेक्निकल के लिए आप देख सकते हो इन टोटल यहां पे अगर मैं बात करूं तो आपके पास 56 डेज है, ठीक है। अब टेक्निकल में जैसे कि Assistant Manager में 4 यहां पे पोस्ट है, Junior Engineer के लिए 3 और मेंटेनर के लिए 2। तो सबसे पहले सिलेबस की मैं बात कर लेता हूं। तो सिलेबस के लिए मैं आपको यहां पे बोलूंगा, आप देख सकते हो कि मैंने टेक्स्ट बुक का यहाँ पे जो है लिया हुआ है, आप देख सकते हो डाउनलोड, कोई भी आप यहाँ पे रजिस्टर करके आप यहाँ पे ले लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे जैसे कि मैं उठा लेता हूं Assistant Manager आपका इलेक्ट्रिकल का सिलेबस, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ऑफिशियल साइट से ही लिया हुआ है, आप ये सिलेबस को उठा लीजिए। ये पूरा पूरी जो है गेट का सिलेबस है, क्योंकि यहाँ बी B.Tech एलिजिबल है आपका, तो इसीलिए क्या है यहाँ पे मैं बोलूंगा कि पूरा गेट का सिलेबस यहाँ पे आपका है। आप देख सकते हो आपका पूरा गेट का क्वेश्चन लेकिन नहीं आएगा, ठीक है। सिमिलरली अगर मैं बात करूं यहाँ पे कि मेंटेनर आपका इलेक्ट्रिकल का, तो मेंटेनर आपका जो है ये पूरा आईटीआई का आपका जो थ्योरी, ट्रेड का जो थ्योरी है वही यहाँ पे पूछा हुआ है, ठीक है। ट्रेड थ्योरी यहाँ पे जो है वही आपका पूछा हुआ है। साथ ही अगर मैं यहाँ पे Junior Engineer एसएनटी का पेपर खोल, ये सिलेबस खोल लेता हूं, तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो भी आपने डिप्लोमा में सब्जेक्ट पढ़ा है वही यहाँ पे सेम होने वाला है, ठीक है। तो आप देख सकते हो, मैं इसका जो लिंक है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप लोग यहाँ पे इसको लिख के या सॉरी नोट करके आप रख सकते हो, ठीक है। तो सिलेबस अब फिनिश कैसे करना है, क्या पढ़ना है, इस पे मैं थोड़ा सा आप लोगों के साथ बात करता हूं। तो देखिए Assistant Manager जो लोग अभी सबसे पहले इसके लिए बात कर लूं, तो जो लोग अभी गेट का प्रिपरेशन आप कर रहे थे, ठीक है, गेट का प्रिपरेशन आपका अगर कंटिन्यू में है तो आप क्या कीजिए, सिंपल एई जेई के जितने भी क्वेश्चन है उनको सॉल्व कीजिए, साथ ही प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कहाँ पे मिलेगा? तो यहाँ पे मैंने जो है देखा है कि टेक्स्ट बुक में ना सब कुछ कंपाइल्ड है। मैं टेक्स्ट बुक का यहाँ पे कोई भी कोर्स परचेस करने या कोई भी एडवर्टाइजमेंट नहीं कर रहा हूँ, लेकिन यहाँ पे एक चीज मैंने देखा कि इन्होंने सब चीजें जो है बहुत ही ऑर्गेनाइज्ड वे में रखा हुआ है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जेई का इलेक्ट्रिकल पेपर जो है, ठीक है, जेई, Assistant Manager इलेक्ट्रिकल, सारे पेपर यहाँ पे दिया हुआ है। तो जैसे कि अगर मैं देख लेता हूँ Assistant Manager इलेक्ट्रिकल का अगर मैं पेपर ओपन करता हूँ, ठीक है, तो अगर आप देखोगे यहाँ पे तो जो लोग भी इलेक्ट्रिकल स्टूडेंट है आप देखोगे कि यहाँ पे क्वेश्चंस जो है काफी सिंपल है, क्योंकि एक चीज यहाँ पे एक मिनट से कम टाइम में आपको क्वेश्चन सॉल्व करना है। तो बेसिकली क्या होने वाला है, put the formula get the result. एक लाइन या मैक्सिमम दो लाइन में सॉल्व होने वाले क्वेश्चन यहाँ पे दिए जाएँगे, चाहे आप Assistant Manager के लिए अप्लाई कर रहे हो या अगर आप डिप्लोमा वाले हो, ठीक है, Junior Engineer या आप मेंटेनर के पोस्ट में, तो जितने भी क्वेश्चन रहेंगे ये आपका जो है बेसिक कंसेप्ट को टेस्ट करेंगे, ठीक है, बेसिक कंसेप्ट आपका कैसा है तो इसी के ऊपर आपका टेस्ट रहेगा। तो आप बेसिकली यहाँ पे एई जेई के पेपर्स उठा के देख लीजिए, that will be enough for you, ठीक है। तो गेट और आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, इसको आपको देखना। अब बात करते हैं Junior Engineer के लिए। तो Junior Engineer के लिए यहाँ पे आप जितना भी डिप्लोमा पोस्ट है, ठीक है, स्टेट डिप्लोमा पोस्ट, ठीक है, उनका सिलेबस उठाइए, उनके क्वेश्चंस आप देखिए यहाँ पे, that will be enough. साथ ही इसका जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है उसको आप देखेंगे तो यहाँ पे ये हो जाएगा। अब बात आ जाती है कि मेंटेनर के लिए, तो यहाँ पे मैं बोलूँगा आरआरबी का जो प्रीवियस ईयर पेपर है ट्रेड का, ठीक है, प्रीवियस ईयर चाहे एएलपी के लिए हो, ग्रुप डी के लिए हो या टेक्नीशियन पोस्ट के लिए हो, तो आप अपने ट्रेड का यहाँ पे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उठा लीजिए, उसको सॉल्व करिए, वहीं से आप देखेंगे कि 80% क्वेश्चन आ रहा है, ठीक है, 80% रिलेटेड क्वेश्चन, एकदम हूबहू कॉपी तो नहीं होगा, कंसेप्ट वहाँ से आ रहा है। तो ये जो एग्जाम होने वाला है, क्योंकि अभी यहाँ पे सिर्फ 55 या 56 दिन ही बचे हुए हैं, यहाँ पे आप नए से ये नहीं कि आप नए से पूरा सिलेबस पढ़ना शुरू कर दिए और फिर सोच रहे हो कि ये एग्जाम में मैं टॉप करके मेरे को जॉब मिल जाएगा, ऐसे नहीं हो सकता है। यहाँ पे वही लोग अप्लाई कीजिए, मैं बार-बार बता रहा हूँ, जिनको पहले से बेसिक कंसेप्ट पता है, ठीक है। अगर आपको बेसिक कंसेप्ट पता है तो यहाँ पे आप अप्लाई कीजिए।
और एक चीज मैं यहाँ पे बोलूंगा, कोई भी कोर्स परचेज मत कीजिए कोई भी कोचिंग का। इसको आप, अगर आप फ्रेशर है, ठीक है, फ्रेशर है, या अगर आप जॉब यहाँ पे आप, सॉरी जॉब बोल रहा हूं मैं, अगर आप यहाँ पे कंटिन्यू प्रिपेयर कर रहे हैं लास्ट एक साल या दो साल से, ठीक है, तो यहाँ पे अगर आपके स्टडी से ब्रेक नहीं है तो आप ये एग्जाम में जरूर अप्लाई कीजिए। आप अपने नोट्स को रिवाइज कर लीजिए फटाफट। और मैंने जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, जैसे आपको Assistant Manager के लिए मैंने गेट और एई जेई बोला, डिप्लोमा वालों के लिए जितने भी स्टेट लेवल एग्जाम है डिप्लोमा के, यूपी के स्पेशली, ठीक है, यूपी के स्पेशली स्टेट लेवल, उनको देख लीजिए, यूपीपीसीएल का जो हो गया उसका आप देख लीजिए, ठीक है। और मेंटेनर के लिए मैं बोलूंगा यहाँ पे आरआरबी का जो आपका ट्रेड का है उसको आप देख लीजिए, इससे आप इजीली कर सकते हो। तो एवरी डे यहाँ पे अगर आप तीन घंटे जैसे मैंने ऊपर दिया और थ्री आवर्स अगर आप इसके प्रिपरेशन को देते हैं, आप बहुत ही इजीली क्रैक कर सकते हो एग्जाम को, ठीक है। तो आशा करता हूं आज का वीडियो सेशन आपको अच्छा लगा होगा। अगर कोई डाउट रहे तो नीचे जरूर कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझे बताइए, मैं क्लियर करने का कोशिश करूंगा। और तो ऐसे ही और वीडियोस के लिए जरूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ये वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले सेशन में। धन्यवाद।